क्या किया अचिरावती नदी के पूर्वी तट को काट करके इस ग्राम में, राम ग्राम में पानी बहवा दिए, जिससे पूरा गांव बह गया।
नमस्कार दोस्तों, हमारे फेसबुक पेज हम सब की बात में आपका स्वागत है। मैं गोरखपुर के रामगढ़ ताल, जो कि बहुत बड़ा ताल है, यहाँ खड़ा होकर के मैं इसके इतिहास को जानना चाहता हूँ और आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि जब से मैं पैदा हुआ हूँ गोरखपुर में, मेरे अंदर दिमाग में हमेशा रहता है कि रामगढ़ ताल का इतिहास क्या है, क्या इसके पीछे सिद्धांत है। गूगल पर जाकर सर्च करता हूँ, गूगल बताता है ये कि ये इस रामगढ़ ताल को पहले रामगढ़ ग्राम या गाँव हुआ करता था, यहाँ कुछ दूर बढ़ती है राप्ती नदी, उसका पानी यहाँ पर जमा हो गया, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो हमारे साथ इतिहासकार हैं कुंवर हरिलाल निषाद जी, ये इतिहास के बारे में बहुत अच्छी जानकारी रखते हैं। इनसे समझते हैं कि सर इस ताल का और निषाद समाज का कितना तालमेल है और क्या उसके बीच में है। तो सर आपका हमारे चैनल के ऊपर, हमारे जो है पेज के ऊपर आपका स्वागत है। आज रामगढ़ ताल के बारे में मुझे और मेरे जितने व्यूअर्स सब्सक्राइबर सबको बता दिए क्या है इसका इतिहास। सर
इस बात को जानने के लिए आपको धन्यवाद है। कहा जाता है आदिकाल में यहाँ निषादों के जो कुलज जो है कोल थे, उनके एक जो है साम्राज्य था, जिस साम्राज्य का नाम था कोली गणराज्य।
इस ताल के ऊपर,
इस ताल के ऊपर और पूरे गोरखपुर के ऊपर।
ताल के ऊपर पूरे गोरखपुर के ऊपर,
और यहाँ एक विशाल दुर्ग था, उस दुर्ग का स्वामी जो है विश्वभूति केवट थे, जो अपार सेना रखते थे, बड़ी विशाल सेना रखते थे।
मतलब मैं मैं देखिए एकदम आराम से मैं चाहता हूँ, मतलब ये ताल जितना अठारह किलो, मैं बता दूँ आपको, मैं जिस जगह खड़ा हूँ मैं ना, मान लीजिए इस जगह से मैं स्टार्ट करता हूँ, चल के दूसरे कोने से आता हूँ या दोबारा पहुँचता हूँ, तो मतलब अट्ठारह किलोमीटर एरिया कवर कर लूँगा। मतलब सत्रह सौ कुछ हेक्टेयर में ताल फैला हुआ, मतलब इतना बड़ा एरिया है ये। इसी के बारे में बता ये रहे हैं कि पहले ये जो है एक राजा निषाद समाज के थे, उनके दुर्ग था ये, और उनके सेना बहुत सारे लोग यहाँ रहते थे। समझिए बताते हैं। हाँ सर बताइए,
यहाँ जो है पचासी हज़ार सैनिक हमेशा राजा के
यहाँ रहते थे
रखवाली में रहते थे और दुर्ग में, और दस हज़ार नागवंशी केवट उनकी सुरक्षा में लगे रहते थे।
इस जगह दुर्ग में। हाँ,
और वह दुर्ग जो है इतना विशाल था कि उसको देख करके जो है अन्य गणराज्य और जो है महाजनपदों के राजा के पैर कांपते थे।
कितना साल पहले की बात है ये?
यह कहा जाता है कि जो है कोली गणराज्य की स्थापना जो है काशी के जो है चक्रवर्ती राजा देवदास निषाद के कुलज प्रथम राम जो को कहा गया है, उनको कुष्ठ रोग हो गया था, वही यहाँ जो है औषधि कराने आए थे कोलबन में।
मतलब कितना हज़ार साल हो गया सर
लगभग जो है बारह तेरह हज़ार वर्ष हुआ होगा।
ये बताइएगा। जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ, सत्यता जो है मैं तो कंफर्म नहीं कर सकता हूँ।
हाँ हाँ न सत्यता है।
नहीं नहीं, मैं सत्यता कंफर्म नहीं कर सकता हूँ क्योंकि मैं, आप इतिहासकार हैं, आप जो सही बताएं सही बताएं।
हाँ क्लियरिटी ये है कि सत्रह अट्ठारह किलोमीटर में जो आप ये देख रहे हैं, इसके ऊपर दुर्ग था।
कितनी इसमें क्लियरिटी, कितनी इसमें,
वह विशाल दुर्ग इतना बड़ा था कि पचासी हज़ार सैनिक इसमें महल था।
मतलब इसके ऊपर महल था पहले निषाद समाज के लोगों का।
निषाद समाज का एक जो है राम ग्राम दुर्ग था, जिसको रामगढ़ कहते थे।
क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ सर ये
ऐसा हुआ कि इनके विरोधियों ने, चूँकि राजा विश्वभूति केवट के विरोधियों ने जो बौद्ध धर्म में स्वीकार कर लिए थे, तो बौद्ध धर्म से वो लोग जलते थे और उन सबों ने रात को जो आज के राप्ती नदी है, इसका पूर्व नाम जो है अचिरावती था,
किनके विरोधियों ने? हाँ, तो मतलब यहीं से कुछ दूर बहता है वो राप्ती नदी जो हम लोग जानते हैं, क्या बोलते थे उसको आप?
बहता पश्चिम दिशा में राप्ती नदी जो आज जानते हैं उसको अचिरावती नदी कहते थे।
अच्छा,
और अचिरावती नदी के पूर्वी तट पर ये दुर्ग था।
अच्छा।
रामगढ़ दुर्ग, जिसको रामग्राम कोली गणराज की राजधानी रामग्राम कहते थे।
ठीक। नहीं सर बताइए।
हाँ गूगल में थोड़ा गूगल में जिन लोगों की जानकारी नहीं है वो दे दिए हैं, वही भर दिया गया है।
अच्छा।
वास्तविक जो है बौद्ध ग्रंथों को और भारतीय पुरातत्व विभाग के ग्रंथों को पढ़ने से पता चलता है कि रामग्राम की जो स्थापना हुई थी बारह तेरह हज़ार वर्ष से कम के नहीं होगा। क्या किया चिरावती नदी के पूर्वी तट को काट करके इस ग्राम में, राम ग्राम में पानी बहवा दिए, जिससे पूरा गांव बह गया। और फिर बाद में राजा यहाँ से जो है बह जाने के बाद जो है व्यवस्था छिन्न भिन्न हो गई। उनको नया दुर्ग बनाने के लिए यहाँ से लगभग दस बारह बारह किलोमीटर पूरब और दक्षिण कोण पर राजधानी ग्राम में एक विशाल दुर्ग बनाए। और अभी आज भी है जिसको चंद्रगुप्त मौर्य का दुर्ग कहते हैं इतिहासकारों ने।
ये है वहाँ पर? कितना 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 दूर यहाँ से है सर वो?
यहाँ से कम से कम तेरह किलोमीटर पड़ेगा।
कौन सा विधानसभा पड़ता है बताएंगे?
वह चौरी चौरा विधानसभा में है।
चौरी चौरा विधानसभा?
हाँ, वर्ल्ड फेमस है चौरी चौरा उसी जगह है।
हाँ, तो पूरा वर्ल्ड में वर्ल्ड फेमस है चौरी चौरा, उसी जगह है।
क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य है कि माँ मूरा थी।
तो मैं अगर जाकर देखना चाहूँ आप नहीं नहीं मैं जाकर देखना चाहूँ किला मिल जाएगा देखने अभी?
हाँ, वह मिल जाएगा। वहाँ टूटा फूटा किला है, भग्नावशेष में है, और वहाँ मंदिर है, तुरंत उसकी दीवारें आज भी दिखाई देती है, हैं वो भी नदी के पूर्वी छोर पर ही है, गोरा नदी के पूर्वी छोर पर है, जिसको राप्ती कहते हैं।
अच्छा। तो यही बताइए सर, ये आप जैसे बता रहे हैं दुर्ग था, किला ये था, तो अगर इस खुदैया करवाए तो फिर तो मुझे दुर्ग मिलना चाहिए।
हाँ,
तो
अब ये जो पुरातत्व विभाग का जो है, इसमें आज भी जो है जब इस रामगढ़ ताल में की जो है सफाई होती है तो बड़े बड़े ईंटें पत्थर निकलते हैं, उसमें ये पता चलता है कि ये जो है अवशेष भाग जो है दुर्ग का ही है, क्योंकि राजा को सोने का सिक्का ढालने का अधिकार था।
हम अपने जैसे नानी से अपनी दादी से जब छोटे थे ना, तो नानी दादी हमारी कहानी बताती, इसके बारे में किला बताती थी, लेकिन किताबों में कहीं ऐसे जगह ग्रंथों में हमें मिला नहीं, वो सारी चीज़ बता रहे हैं।
हम्म, हम्म। नहीं, मेरे पास मैंने मेरे पास ग्रंथ हैं और तमाम बौद्ध ग्रंथों में हैं, इसका जिक्र आया हुआ है,
आपको क्या जानकारी मिला ये सब? अगर जैसे मान लीजिए मुझे पढ़ना है और बहुत सारे लोग पढ़ना है, वो कैसे पढ़ सकते हैं इसके बारे में?
तो वो पुस्तक खरीद सकते हैं, गोरखपुर आकर पढ़ सकते हैं।
कहाँ मिलेगा पुस्तक सर वो?
उनको ये मिल जाएगा आपको। गोरखपुर में चार पांच ग्रंथालय हैं, जिसमें बौद्ध ग्रंथालय है, रेलवे का ग्रंथालय है, और जुबली के रोड पर इतनी पुस्तकें कोली गणराज की बिकती हैं और बौद्ध धर्म की इतनी पुस्तकें बिक रही हैं। उसमें जब आप कोली गणराज के और बुद्ध के ससुर दंडपाणी की राजधानी रामग्राम के बारे में पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा कि यही रामगढ़ जो है आज का रामग्राम ताल है।
दोस्तों बता दूं आपको मैं, ये सर ये बता रहे हैं कि रामगढ़ ताल का इतिहास है ना, पहले राजा का एक किला हुआ करता था और किले के अंदर जो है केवट मतलब निषाद समाज के राजा रहा करते थे, उनका साम्राज्य चलता, उनके लोग रहा करते थे, उनके कुछ दुश्मन पैदा हुए और बगल कुछ दूर पर बढ़ता है राप्ती नदी, उसको काट दिया गया, काट के उसकी पानी को बहा दिया गया, तो पूरा बह गया कि मतलब धंस गया।
बह नहीं, बह गया, धस नहीं गया, वह खंड विखंड हो गया। इतने टुकड़े में जल प्रवाहित हुआ और इतने जलधारा तेज बही कि पूरा किला जो है टूटता हुआ जो है नदी का रूप धारण कर लिया और यहीं से गोरा नदी का जन्म हो गया।
अच्छा, गोरा नदी एकदम इससे हुआ है।
इसी से, इसी रामगढ़ ताल से
तो ये बगल में जो जो आज राप्ती नदी में जानते हैं उसका नाम क्यों बदल दिया गया?
समय समय के आधार पर जो है शासन जैसा चलता है, शासक जैसे होते हैं, नदियों और गाँवों का नाम, सड़कों का नाम, ज़िले का नाम, जनपद का नाम वो बदलते रहते हैं। तो धीरे धीरे बदल करके जो है अचिरावती से जो है राप्ती हो गया।
दोस्तों बता दूं आपको मैं, तो आपने जान लिया ना इसका इतिहास क्या है। और सर इतिहासकार है, इन्होंने जो है पूरा पढ़ा हुआ है, पूरा ग्रंथों में जो इन्होंने जान छानबीन किया, उसके बाद आपके बीच में ला करके इसके बारे में बताया दोस्तों। और आज ये गोरखपुर का जो नौका विहार क्षेत्र है ना, मतलब ये इसको बहुत डेवलप किया जा रहा है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी हैं। जब से दो हज़ार सत्रह में सरकार बनी हुई है, तब से जो है गोरखपुर के अंदर रामगढ़ ताल का सुंदरीकरण हो रहा है और यहाँ पर बहुत काम हो रहा है। तो मैं कैमरे को मोड़ के आपको दिखाऊंगा कि बड़ी बड़े ऊँची ऊँची इमारतें बन चुकी है बगल में, उसके बाद स्टीमर चल रहा है, नाव चल रहा है, बहुत सारा काम हो रहा है। हुआ रामगढ़ ताल आज के डेट में टूरिस्ट स्पॉट बन चुका है। पूरे भारत से लोग यहाँ पहुँचते हैं और देखने के लिए, ताल का इतिहास जानने के लिए प्रयास करते हैं। इतिहास मालूम पड़ नहीं पाता, इस वीडियो के माध्यम से मैंने देने का प्रयास किया। देखिए ताल के किनारे चारों तरफ जो है गगनचुंबी इमारतें बन चुकी, बड़ी बिल्डिंगें एकदम है, और मतलब सुंदरीकरण हो रहा है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी हैं और योगी आदित्यनाथ गोरखपुर से आते हैं और यहीं गोरखपुर शहर के विधायक भी हैं इस समय। तो देखिए कितना खूबसूरत हो चुका है, डेवलपमेंट बहुत तेज़ है और तो समय बीतता रहता है और सारी चीज़ बदलती रहती हैं। तो ये गोरखपुर के रामगढ़ ताल के आसपास का दृश्य है और देखिए यहाँ देख सकते हैं, और उसके बाद यहाँ देखिए चारों तरफ खूबसूरत है ना ये। तो और एक आपको दिखेगा फ्लैग, भारत का फ्लैग देखिए, ये उत्तर प्रदेश के सबसे बड़ा फ्लैग भी है ये, ठीक है ना। तो सैलानी यहाँ आते हैं, नाव और स्टीमर है, शाम की जगह यहाँ भीड़ बहुत अच्छा लगता है। और आप भी आइएगा और देखिए कि क्या है रामगढ़ ताल, गोरखपुर का सबसे खूबसूरत जगह, इसको नौका विहार कहते हैं। गोरखपुर रेलवे स्टेशन लगभग पाँच छः किलोमीटर दूरी पर जगह है ये, ठीक है आपको ना, खूबसूरत एकदम अच्छा लगेगा आने के बाद में आपको। और चारों तरफ के गगनचुंबी भी इमारतें भी हैं आसपास में और फाउंटेन है, सारी चीज़ें मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैंने सोचा कि आपको मैं इसके इतिहास के बारे में बता दूं कि पहले क्या था और आज के डेट में क्या हो चुका है। चलिए लोग भी रामगढ़ ताल के इतिहास के बारे में थोड़ा बहुत जानना चाहते हैं, तो मुझे लगता है इस वीडियो के माध्यम से वो लोग कुछ तो जानेंगे और जान जाएंगे इसका इतिहास क्या रहा हुआ है आज जो चल रहा है। तो चलिए लेके चलता हूँ, आपको दिखाता हूँ मैं कैमरे का जो कैमरे से पूरा कि इस बीच में नाव चल रहा है। उसके बाद लोग जो सैलानी के लिए अच्छा जगह। वीडियो पसंद आपको आए तो उसको लाइक कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, बता आपके लिए क्या अच्छा वीडियो बना सकते हो, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। सर जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे चैनल पर आने के लिए। नमस्ते सर।